तो कहते हैं स्टूडेंट्स कि बीच रास्ते से लौटने का कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि लौटने पर भी उतनी ही दूरी तय करनी पड़ेगी जितने में कि आप लक्ष्य तक पहुंच सकते हो। तो बेहतर होता है स्टूडेंट्स कि जब हम किसी कंपटीशन की तैयारी करें तो जब हमने इतने समय को लगा ही दिया है तो थोड़ा सा और वक्त लगा दे ताकि हम लोगों को मंजिल भी मिल ही जाए। और कभी-कभी हम थोड़ा सा घबरा जाते हैं जिसके कारण हम लोग मंजिल से चूक जाते हैं। आइए स्टूडेंट्स, आज हम लोग यहाँ पर वर्गमूल को निकालने की जो आसान विधि है उसे हम लोग समझने जा रहे हैं स्टूडेंट्स। तो मैं यहाँ पर एक बात आप लोगों को ये बता देना चाहता हूँ स्टूडेंट्स कि वर्गमूल जो होती है बहुत लोगों को निकालने में काफ़ी परेशानी होती है, लेकिन आज मैं आपको यहाँ पर अनुमान लगाकर 100% तक सही वर्गमूल निकालने का तरीका बताऊंगा। और भले आपको किसी विधि से निकालने में हिसाब गलत हो जाए, लेकिन जो ये विधि मैं बताऊंगा उस विधि से आपके बिल्कुल कभी गलत हो ही नहीं सकते हैं। ये मेरा 100% दावा है स्टूडेंट्स। इस विधि से आपके वर्गमूल कभी भी गलत नहीं होंगे, लेकिन कुछ ज़रूरी बातें याद रखनी है। तो आइए सबसे पहले देखें कि क्या बातें याद रखने की ज़रूरत होती है। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पर सबसे पहले ज़रूरी बात होती है कि हम एक से लेकर के जो 10 तक की संख्या है उसके हम लोग वर्ग को पहले याद रख लें। जैसे कि स्टूडेंट्स, एक का स्क्वायर एक, दो का स्क्वायर चार, तीन का स्क्वायर नौ, चार का स्क्वायर सोलह, पाँच के स्क्वायर पच्चीस, छः के स्क्वायर छत्तीस, सात के स्क्वायर उनचास। थोड़ा पेशेंस रखना है स्टूडेंट्स, क्योंकि इसमें ही सारी बातें आप लोगों की छुपी हुई है, इसलिए मैं यहाँ पर इसे लिख रहा हूँ ताकि आप लोगों को मैं यहाँ पर अच्छे से समझा सकूँ। नौ का स्क्वायर इक्यासी और दस में तो अंत में जीरो होते हैं, दस के स्क्वायर एक सौ, ये तो सभी को याद ही रहता है। तो आइए स्टूडेंट्स, यहाँ पे समझना क्या है कि आप जब भी देखते हो <clears throat> कि एक से लेकर के नौ तक के जो संख्या के स्क्वायर होते हैं उसमें कुछ खास बातें होती है कि उसके इकाई पर जब भी आप देखोगे तो एक में जैसे नौ है, ये एक के स्क्वायर में एक है तो आपके नौ के स्क्वायर में भी एक है, दो के स्क्वायर में अगर चार है तो आठ के स्क्वायर में भी चार है, तीन के स्क्वायर में अगर नौ है तो सात के स्क्वायर में भी नौ है, ये अगर चार के स्क्वायर में छः है तो छः के स्क्वायर में भी छः है, और पाँच तो आप जानते ही हो, पाँच तभी होगा जब वो पाँच वाली संख्या की <clears throat> square होगी। तो स्टूडेंट्स, आप यहाँ पर देखोगे इकाई पर आपके सिर्फ एक, चार, छः और नौ और पाँच। क्या कभी आपने देखा कि स्क्वायर पर दो, इकाई में कभी आपने देखा तीन या सात, कभी आपने ऐसा देखा या आठ? आप कहोगे बिल्कुल नहीं सर। किसी भी जो पूर्ण वर्ग संख्या होती है उसकी इकाई स्थान पर कभी भी दो, तीन, सात और आठ तो होगी ही नहीं। इसलिए स्टूडेंट्स अगर आप कहीं भी देख लो इकाई पर दो, तीन, सात, आठ, तो समझ लो कि वो संख्या कभी पूर्ण वर्ग संख्या होगी ही नहीं, उसका वर्गमूल ही नहीं निकलेगा। यानी कि वर्गमूल तब निकलेगा जब उसके इकाई पर एक, चार, नौ और छः और पाँच हो। आई बात समझ में? एक, चार, नौ, छः और पाँच होगी तभी उसकी वर्ग वर्गमूल निकलेगी। और उसमें भी थोड़ी सी कंडीशन ये हो जाएगी स्टूडेंट्स कि अगर आप देखोगे, मानकर चलो कोई संख्या आपके है, मानकर चलो हमने यहाँ पर लिया नाइन एट जीरो वन, तो जैसे कि इसकी इकाई पर एक है तो ये मानकर चलो कि इसकी जो वर्गमूल होगी उसके इकाई पर एक या नौ दोनों हो सकती है। यहाँ थोड़ी सी कंफ्यूजन तो बनेगी कि अब इसके जो किसकी होगी, या इक्यानवे की होगी या निन्यानवे की होगी, यहाँ पर थोड़ी सी कंफ्यूजन आएगी। अब इस कंफ्यूजन को हम लोग कैसे दूर करेंगे, अब इस बात को मैं आप लोगों को समझाने जा रहा हूँ, तो गौर से देखना है। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर क्या देखना है कि आप हमेशा दो बात याद रखो कि जब भी आपके मानकर चलो अगर पंद्रह है और बीस है, तो जैसे कि पंद्रह के स्क्वायर आपके कितने हो जाएंगे, पंद्रह के स्क्वायर दो सौ पच्चीस। अब देखो इसकी शॉर्ट लॉजिक मैं आप लोगों को पहले भी बतलाया, लेकिन एक बार मैं बतला देता हूँ। जब भी इकाई स्थान पर पाँच होगी तो दाहिने वाले स्थान को एक ज़्यादा बार पहाड़ा पढ़ देना है, जैसे कि एक दूनी दो और उसके ऊपर पच्चीस रख देना है, बस हो गई। मानकर चलो आप पच्चीस का स्क्वायर निकालने जा रहे हो तो दो से एक ज़्यादा तीन, तो दो तिया छः और पच्चीस रख दो, बस हो गई छः सौ पच्चीस, पच्चीस की स्क्वायर छः सौ पच्चीस। अगर मान के चलो आपको निकालनी है पचानवे की स्क्वायर, तो नौ से एक ज़्यादा दस, तो नौ ढाई नब्बे और पाँच की स्क्वायर आपकी क्या हो गई, पच्चीस हो गई। आई बात समझ में? ये है पाँच वाले अंक की जो इकाई अंक अगर पाँच होगी तो उसका वर्ग हम लोग कैसे आसानी से निकालेंगे, उसकी लॉजिक। और जब भी आपके अंत में जीरो होगी तो सिर्फ आपको क्या करना है, दाहिने वाले का हम लोगों को स्क्वायर कर लेना है, जैसे कि दो की स्क्वायर चार और दो जीरो लगा देंगे यानी चार सौ। इसी प्रकार अगर हम लोग तीस का स्क्वायर निकालेंगे स्टूडेंट्स तो तीस का जो स्क्वायर होगा तीन का स्क्वायर नौ और नौ पे डबल जीरो लगा देंगे तो आपके हो जाएंगे नौ सौ। तो इसी प्रकार कोई भी संख्या बड़ी से बड़ी संख्या क्यों ना हो, अगर हम एक सौ बीस का स्क्वायर निकालने जा रहे हैं स्टूडेंट तो बारह का स्क्वायर कितना होता है, एक सौ चौवालीस होता है, इस पर दो जीरो लगा दिए यानी कि आपके हो गए चौदह हज़ार चार सौ। आई बात समझ में स्टूडेंट? तो यहाँ पर आपको ये चीज़ याद रखनी होगी। अब आइए स्टूडेंट्स हम लोग कैसे अनुमान लगाकर वर्गमूल को निकालेंगे।
मान लो स्टूडेंट्स अगर आपको यहाँ पर कोई संख्या दे दी गई है छः सौ छिहत्तर, तो आप यहाँ पर क्या करोगे, कैसे इसकी वर्गमूल का हम लोग सही से अनुमान लगा लेंगे। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर क्या करना है, आपको जोड़ा लगाना है। जब भी जोड़ा लगाओगे आप दाएँ साइड से जोड़ा लगाना, ठीक है, बाएँ साइड में आपको जोड़ा नहीं लगाना है। जोड़ा जब भी लगेगा दाएँ साइड से जोड़ा लगेगा। तो यहाँ पर आपको क्या देखना है कि आपके यहाँ पर अकेला अंक क्या बचा, छः बचा है। तो अगर आप देखेंगे दो की स्क्वायर चार होती है और आपके तीन की स्क्वायर नौ होती है, तो ये जो है आपके चार और नौ के बीच में आ गया। तो जब भी नौ से या नौ या नौ से ऊपर नहीं जाएगा तब तक वो दो का ही ये दहाई वाला वर्ग होगा, ये तो फिक्स हो गई। यानी कि जब भी आपके दो का स्क्वायर चार और तीन का स्क्वायर नौ होता है तो चाहे पाँच हो या छः हो या सात हो या आठ हो, ये सभी आपके किस में जाएंगे, ये सभी आपके दो में ही जाएंगे। जब आपके नौ हो जाएगी तो फिर चार के स्क्वायर क्या हो जाते हैं स्टूडेंट्स, चार के स्क्वायर हो जाते हैं सोलह। जो बात मैं कर रहा हूँ उसे ध्यान से समझना। चार के स्क्वायर सोलह हो जाते हैं तो नौ के बाद चाहे दस हो, चाहे ग्यारह हो, बारह हो, तेरह हो, चौदह हो, पंद्रह हो, ये सभी किस में चला जाएगा, ये सभी तीन में चला जाएगा। आई बात समझ में? और जैसे ही सोलह हो जाएगा तो चार में चला जाएगा और फिर पाँच का स्क्वायर पच्चीस, तो चौबीस तक वो चार में ही रहेगा। आई बात समझ में? तो यहाँ पर अब हम लोग ये थोड़ी सी अब इसे देखते हैं, जैसे छः सौ छिहत्तर आपने देखा तो जो छः है, छः आपके कहाँ चले जाएंगे, दो में चले जाएंगे। अब आपको यहाँ पर देखना है कि दो में तो चले गए, अब आपको सीधा क्या करना है, कुछ दिमाग नहीं लगाना है स्टूडेंट्स, आपको सिर्फ पच्चीस का स्क्वायर कितने होते हैं, छः सौ पच्चीस। तो ये बोलो छः सौ पच्चीस से ये ज़्यादा है या कम है, आप कहोगे ज़्यादा है। तो ज़्यादा है तो या तो आपके इकाई पर छः तब आएगा जब चार होंगे या छः होंगे। तो अगर ये ज़्यादा है तो यहाँ पर छः होगी, तो ये संख्या किसकी वर्ग होगी, छब्बीस की वर्ग होगी। आई बात समझ में स्टूडेंट्स? तो आइए आपको मैं फिर से एक एग्जाम्पल लेकर समझाता हूँ। मान लो अगर स्टूडेंट्स आपके आठ सौ इकसठ है, तो आपको अगर देखे देखी जाए तो आपके आठ किस में जाएंगे, क्योंकि ये नौ से कम है तो ये तो दो में ही रह जाएगी। अब रहा बात यहाँ पर कि ये इक्कीस का होगा या उनतीस का होगा, ये इसकी प्रॉब्लम है। तो हम लोग पच्चीस का स्क्वायर छः सौ पच्चीस, तो छः सौ पच्चीस ये ज़्यादा है तो ये उनतीस का ही वर्ग होगा। आ रही बात समझ में स्टूडेंट्स? अगर समझ में आ रही हो तो ज़रूर बोलना यहाँ पर।
और अगर कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना, मैं बेहतरीन चीज़ बता रहा हूँ। अगर यहाँ पर मानकर चलो स्टूडेंट्स बारह सौ छियानवे है तो आप यहाँ पर देखेंगे हम इधर से जोड़ा लगा देते हैं छियानवे, अब इधर बारह बच गए तो तीन के स्क्वायर नौ, चार के स्क्वायर सोलह, तो ये चार के स्क्वायर से कम है तो तीन में ही रह जाएगा। अब यहाँ पर हमें देखना है कि ये आपके पैंतीस की स्क्वायर क्या होती है, तो पैंतीस तीन चौके बारह, बारह सौ पच्चीस, तो बारह सौ पच्चीस से ज़्यादा या कम है स्टूडेंट्स, बारह सौ पच्चीस से बारह सौ छियानवे ज़्यादा है तो ये छत्तीस का स्क्वायर हो जाएगा। आ रही बात समझ में स्टूडेंट्स? अगर समझ में आ रही है तो थम्सअप ज़रूर कर देना और वीडियो को शेयर और लाइक ज़रूर करना। चलो यहाँ पर हम लोग देखते हैं कुछ और एग्जाम्पल। अब अब यहाँ पर देख लो स्टूडेंट्स, कुछ एग्जाम्पल्स और दिए गए हैं आपको। जैसे कि अगर हमको साठ चौरासी की वर्ग, ये किस संख्या का वर्ग है, तो सबसे पहले आप यहाँ पर जोड़ा लगा लो इस तरह से, तो यहाँ पर साठ आ गई। <clears throat> अगर हम बात करेंगे तो आठ की स्क्वायर चौंसठ होती है, तो चौंसठ से कम है यानी सात में ही जाएगा। सात में जाएगा तो आप पचहत्तर का स्क्वायर निकाल लेंगे, तो सती अठी छप्पन पच्चीस। अब ये बताओ स्टूडेंट्स कि छप्पन पच्चीस जो है वो इससे साठ चौरासी ज़्यादा है इससे या कम है? आप कहोगे ज़्यादा है, तो इकाई पर ये कब आएगी, जब यहाँ पर आठ होगी तभी ये चार आएंगे, तो इसका वर्गमूल हो जाएगा अठहत्तर। आज स्टूडेंट्स यहाँ अब यहाँ पर स्टूडेंट्स मान लो चौबीस सौ एक की वर्गमूल निकालनी है आपको, तो आप यहाँ पर क्या करोगे, जैसे कि इसमें जोड़ा लगा दिए हम लोग, तो जीरो एक पर जोड़ा लगा दिया और इधर आपके चौबीस हो गए, तो चौबीस जो है पाँच के स्क्वायर पच्चीस से कम है, तो इसलिए ये किस में रह जाएगा, चार में रह जाएगा। अब चार में रह गया तो हमें पैंतालीस की स्क्वायर देखनी है, तो पैंतालीस की स्क्वायर चार पंचे बीस और पच्चीस। अब ये देखो कि पैंतालीस के स्क्वायर दो हज़ार पच्चीस और ये दो हज़ार चार सौ है, तो क्या ज़्यादा या कम, तो ज़्यादा है, तो इसका मतलब ये इकतालीस की नहीं होकर उनचास की स्क्वायर हो जाएगी। आई बात समझ में स्टूडेंट्स? अब अगर यहाँ पर आप देख रहे हैं दो हज़ार आठ सौ नौ, तो फिर आप यहाँ पर इस तरह से जोड़ा लगा लो और आप देखोगे यहाँ पर कि अट्ठाईस है अगर, तो आपके पाँच के स्क्वायर पच्चीस, लेकिन छः के स्क्वायर से कम है छत्तीस से, तो पाँच में ही रह जाएगा। तो पचपन की अगर स्क्वायर की बात करें तो पाँच छः के तीन हज़ार पच्चीस, तो तीन हज़ार यानी पचपन के स्क्वायर से ये कम है, तो यानी कि ये तिरपन का आपका स्क्वायर हो जाएगा। आई बात समझ में स्टूडेंट? अब यहाँ पर जो अगला फिर आप देखिए, जैसे कि आपके सात हज़ार पाँच सौ उनहत्तर है, तो हमने इस तरह से जोड़ा लगा दिया, आपके यहाँ पर क्या आ गया सेवेंटी फाइव। तो यहाँ से देखने की बात है कि <clears throat> आपके आठ के स्क्वायर हो जाते हैं चौंसठ और जो नौ के स्क्वायर होते हैं वो हो जाते हैं इक्यासी, लेकिन ये नौ के स्क्वायर से तो कम है, तो इसलिए आपके ये आठ में ही रह जाएगा। अब यहाँ पर हम लोग पचासी का स्क्वायर निकालेंगे तो आठ नम्मा बहत्तर पच्चीस हो जाएंगे, तो बहत्तर पच्चीस से ये ज़्यादा है तो इसलिए यहाँ पर नौ है, तो यहाँ पर ये सतासी के स्क्वायर हो जाएंगे। आ रही बात समझ में स्टूडेंट्स? अब अगर यहाँ पर आप देखो तो पाँच हज़ार सात सौ छिहत्तर, तो यहाँ पर आपके जोड़ा लगा देने से इधर आपके हो गए फिफ्टी सेवन, तो फिफ्टी सेवन अगर है तो आपके जैसे कि सात के स्क्वायर उनचास से ही अधिक है लेकिन आठ से कम है तो सात में ही रह जाएगा। और अब यहाँ पर देखना है पचहत्तर का स्क्वायर, तो पचहत्तर सती अठी छप्पन पच्चीस, तो ये छप्पन सौ से या संतावन सौ ये ज़्यादा है, तो ये आपके चौहत्तर की नहीं होकर छिहत्तर की स्क्वायर हो जाएगी, क्योंकि चौहत्तर के भी स्क्वायर में आपके अंत में छः आएगा, लेकिन ये चूँकि आपके यहाँ छप्पन पच्चीस यानी पचहत्तर से ये ज़्यादा है इसलिए छिहत्तर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगला कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। अब यहाँ पर आप अगर शुरू से इस तरफ से जोड़ा लगा दिया चौबीस, तो एक सौ चौहत्तर आपके हो जाते हैं। तो जो तेरह का स्क्वायर होता है वो वन सिक्सटी नाइन हो जाती है, और चौदह के स्क्वायर कितने हो जाते हैं वन नाइन्टी सिक्स हो जाती है। तो यहाँ एक सौ चौहत्तर है तो तेरह से ज़्यादा है लेकिन चौदह से कम, तो ये तेरह में ही रह जाएगा। अब हमें एक सौ पैंतीस की स्क्वायर देखनी है तो तेरह को चौदह बार करेंगे एक सौ बेरासी यानी अठारह हज़ार दो सौ पच्चीस एक सौ पैंतीस के, तो ये आपके उससे कम है, अठारह हज़ार से कम है, सत्रह हज़ार है, तो ये एक सौ बत्तीस की ही स्क्वायर हो जाएगी, ना कि एक सौ अड़तीस की होगी। आ रही है बात समझ में? फिर यहाँ पर देख लो, <coughs> यहाँ आपके लास्ट में जैसे कि इक्यावन को हमने इधर कर दिया, अब यहाँ पे दो सौ बावन हो गए, तो दो सौ बावन हो गए तो आपके जो चौदह के स्क्वायर होते हैं वो आपके एक सौ छियानवे, पंद्रह के स्क्वायर आपके दो सौ पच्चीस और सोलह के स्क्वायर दो सौ छप्पन। तो यानी कि ये आपके जो पंद्रह से अधिक है लेकिन सोलह से कम है, ये आपके पंद्रह में रह जाएंगे। और आपके यहाँ पर जैसे कि अब देखना हमें एक सौ पचपन का स्क्वायर देखना है, तो पंद्रह गुना हमें सोलह करना है, तो पंद्रह गुना जब आप सोलह करोगे तो आपके लिए हो दो सौ चालीस, तो दो सौ चालीस और पाँच के स्क्वायर पच्चीस, तो यहाँ पर चौबीस हज़ार से ये अधिक है इसलिए यहाँ इकाई पर एक है तो ये एक नहीं होकर यहाँ पर नौ हो जाएगा, यानी ये एक सौ उनसठ की स्क्वायर हो जाएगी। आ रही है बात समझ में स्टूडेंट्स? चलिए देखते हैं अगला नेक्स्ट। तो आज के लिए स्टूडेंट्स यहाँ पर हमारा बस इतना ही ये यहाँ पर था, और हम लोग तो स्टूडेंट्स आज के सेशन में बस इतना ही, और इससे और भी बड़े अंकों के वर्गमूल को निकालने की साधारण विधि को लेकर हम फिर से एक बार उपस्थित होंगे। तब तक के लिए गुड बाय।